नमस्कार दोस्तों, Realme 10 Series लॉन्च होने वाला है। ये फोन सबसे पहले चाइना में लॉन्च होगा, उसके बाद ग्लोबल मार्केट होते हुए इंडिया में भी लॉन्च होने वाला है। और Realme 10 Series के अंदर कई सारे ऐसे फोन है जिसका स्पेसिफिकेशन काफ़ी तगड़ा होने वाला है। तो आज की इस वीडियो में इसी पर हम बात करेंगे और जानेंगे Realme 10 Pro+ के बारे में, because इसका स्पेसिफिकेशन काफ़ी तगड़ा होगा और प्राइसिंग होने वाला है Realme 9 Pro+ के जैसा ही। तो आप वीडियो को लाइक करके चैनल को SCRIBE कीजिए और वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरे एंड तक देखिए, तभी आपको समझ में आने वाला है। देखिए Realme 10 Series चाइना में लॉन्च होने वाला है, उसके बाद ग्लोबल में लॉन्च होगा, उसके बाद इंडिया में भी लॉन्च होने वाला है और ये सब चीज़ें बहुत जल्द ही होने वाला है। और Realme 10 Series के अंदर कई सारे फ़ोन होंगे, जैसे कि Realme 10 4G smartphone, उसके बाद होगा Realme 10 5G smartphone, उसके बाद Realme 10 Pro और होगा Pro Plus। तो यहाँ पर जो Realme 10 Pro+ है इसका स्पेसिफिकेशन काफ़ी तगड़ा है, मतलब ऐसा स्पेसिफिकेशन नंबर सीरीज में इससे पहले देखने को नहीं मिला है, इसीलिए भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है। वैसे Realme 10 Series India में भी बहुत जल्द लॉन्च होने वाला है और जितने भी फ़ोन चाइना में लॉन्च होंगे वो सारा फ़ोन इंडिया में भी आने वाला है काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशन के साथ। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं Realme 10 Pro+ के बारे में, because जो इसका स्पेसिफिकेशन है वो काफ़ी तगड़ा है। ये फ़ोन देखने में काफ़ी अच्छा है, आप यहाँ पर देख पाओगे। और ये फ़ोन आता है कर्व डिस्प्ले के साथ और बैक साइड से भी ये फ़ोन कर्व है, आप यहाँ पर देख पाओगे। और इसका जो लुक एंड डिजाइन है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो Realme 10 Pro+ 5G smartphone आने वाला है कर्व डिस्प्ले के साथ, और कर्व डिस्प्ले के साथ अगर ये फ़ोन आता है काफ़ी सस्ते में तो ये फ़ोन काफ़ी अच्छा हो सकता है। सबसे पहले हम बात करें कुछ स्पेसिफिकेशन का, तो इस फ़ोन में आपको देखने को मिलेगा 6.7 इंच का full H D plus super AMOLED display और यहाँ पर जो डिस्प्ले है यह है कर्व एमोलेड डिस्प्ले और इस डिस्प्ले में होने वाला है 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और 360 का टच सैंपल रेट भी होने वाला है। मतलब डिस्प्ले काफ़ी अच्छे लेवल का है और इसका बेजल्स भी काफ़ी कम है, आप यहाँ पर देख पाओगे। अगर हम बात करें प्रोसेसर का, तो Realme 10 Pro+ 5G smartphone है, इसमें लगा होगा मीडियाटेक का डायमेंसिटी 1080 वाला प्रोसेसर, जो कि एक 5G processor है और इसमें 5G के बैंड भी काफ़ी अच्छे खासे होने वाले हैं। और ये फोन आने वाला है L P D D R four X RAM के साथ और U F S two point two storage type के साथ। अगर हम बात करें कैमरा सेटअप के बारे में, तो Realme 10 Pro+ 5G smartphone है, इसमें आपको देखने को मिलेगा पीछे की तरफ से ए आई ट्रिपल कैमरा, जहाँ पर वन जीरो एट मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, उसके बाद एट एम पी का अल्ट्रा वाइड है और टू एम पी का माइक्रो कैमरा दिया जाएगा। और फ्रंट में होने वाला है सोलह एम पी का सेल्फी कैमरा, जो कि आने वाला है साइड टीनी पंच होल के साथ, आप यहाँ पे देख पाओगे। उसके बाद जो Realme 10 Pro+ 5G smartphone है, इसमें दिया जाएगा पाँच हज़ार एम एच का बैटरी और ये फ़ोन आने वाला है सिक्सटी सेवन वाट चार्जर सपोर्ट के साथ। और ये फ़ोन आने वाला है एंड्रॉयड 12 पर, स्टीरियो स्पीकर होने वाला है, हेडफोन जैक भी दिया जाएगा और दिया जाएगा इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट। और लुक एंड डिजाइन कैसा है आप यहाँ पर देख पाओगे। तो Realme 10 Pro+ 5G smartphone काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है, आप यहाँ पर देख पाओगे। वैसे Realme 10 Series पूरा का पूरा लॉन्च होने वाला है, चाइना में भी और ग्लोबल मार्केट में भी और इंडिया में भी। इस फोन का स्पेसिफिकेशन आपको कैसा लगा आप हमें बता सकते हो। अगर हम बात करें कि ये फोन किस प्राइसिंग पे आएगा, तो प्राइसिंग को तो अभी रिवील नहीं किया गया है, because ये फोन सबसे पहले चाइना में लॉन्च होगा, उसके बाद ग्लोबल मार्केट में आएगा, उसके बाद इंडिया में लॉन्च होने वाला है। और प्राइसिंग काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। अगर ये phone Realme 9 Pro+ 5G smartphone के प्राइसिंग में आ जाता है तो ये फोन काफ़ी तगड़ा हो सकता है, because यहाँ पर यूज़ किया गया है कर्व एमोलेड डिस्प्ले, जो कि इस प्राइसिंग में काफ़ी तगड़ा हो सकता है। मतलब अगर ये फ़ोन आता है अंडर ट्वेंटी के में या फिर अंडर ट्वेंटी फाइव के में भी, ये फ़ोन काफ़ी तगड़ा हो सकता है because realme के फ़ोन पर डिस्काउंट भी अच्छा खासा मिलते रहता है। वैसे अगर हम बात करें कि Realme 10 Series India में कब लॉन्च होने वाला है तो Realme 10 Series India में लॉन्च होगा नवंबर या फिर दिसंबर के महीने में और पूरा का पूरा Realme 10 Series एक बार में लॉन्च नहीं होगा। सबसे पहले लॉन्च होगा Realme 10 4G या फिर 5G phone, उसके बाद लॉन्च होने वाला है Realme 10 Pro series। तो फ़ोन काफ़ी तगड़ा है और स्पेसिफिकेशन भी काफ़ी तगड़ा है। वैसे Realme 10 Pro Plus 5G smartphone को लेकर आप क्या प्राइसिंग एक्सपेक्ट करते हो, आप हमें comment में बता सकते हो। धन्यवाद।